नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपनी channel stock news by RP में। देखिए, TATA POWER आज के दिन 236 का लेवल क्रॉस कर दिया और बहुत बड़ी खबरें हैं। इसका रेजिस्टेंस लेवल, सपोर्ट लेवल सब डिस्कस करेंगे इस वीडियो के अंदर। कंप्लीट टेक्निकल एनालिसिस मान के चलिए एक तरह से, और एक अच्छी खबर आई है वो भी डिस्कस करेंगे। तो वीडियो पसंद आती हो तो लाइक कीजिएगा और चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब वाला नीचे लाल वाला बटन जरूर दबाइएगा। दोस्तों आज के दिन की ट्रेडिंग देख लेते हैं। क्वांटिटी जो ट्रेड हुई है वो एक करोड़ चौंतीस लाख के करीब हुई है, पचपन लाख के करीब डिलीवरी हुई है, इकतालीस परसेंट से ज़्यादा माल। देखिए जिस दिन मार्केट ऊपर जाएगा इसमें माल उठाना शुरू कर दिया जाएगा, ऊपर नीचे दोनों ही तरफ माल उठाया जा रहा है आज के दिनों में। अगर मैं डे मूविंग एवरेज की बात करें, फिफ्टी डे और सब सब एवरेज इसमें क्रॉस कर ली है आज के दिन में, और एवरेज क्रॉस करके दो सौ तैंतीस से ऊपर बढ़ते बढ़ते अब ये दो सौ छत्तीस पे जाके रुका है आज के दिन में। अगर ये दो से तीन दिन ऊपर रुकता है इस एवरेज से तो आप मान के चलिए अब ये दो सौ बयालीस का एक लेवल है जो इसे रेजिस्टेंस देगा, उसके बाद इसको रेजिस्टेंस नहीं है। तो ये तीन लेवल दो सौ अड़तीस पॉइंट तीन, दो सौ उनतालीस पॉइंट छः पाँच और दो सौ इकतालीस पॉइंट अस्सी, यहाँ कॉल राइटर लेके बैठे हैं पोजीशन। तो ये वो लेवल है दो सौ बयालीस जो इसे तोड़ना होगा। नीचे के लेवल पे आप मान के चलिए दो सौ बत्तीस के अराउंड इसका सपोर्ट लेवल है, तगड़ा अच्छा खासा दो सौ इकतीस बत्तीस के अराउंड अब बहुत तगड़ा सपोर्ट लेवल बन चुका है। तो यहाँ से नीचे नहीं जाता जब तक तो टेंशन की बात नहीं है, दो सौ तीस से नीचे नहीं जाता तो ठीक है दोस्तों। और एक और खबर आई है अभी अभी, सस्टेनेबल इज अटेनेबल नाम का एक प्रोग्राम शुरू किया TATA POWER ने, उसमें वो ग्रीन एनर्जी को और फास्ट ट्रैक करने की बातें कर रहे हैं। देखिए खबरें रोज आ रही हैं, अच्छी खबरें आ रही हैं, बट हाँ एक इंप्लीमेंटेशन की बात हो रही है। एक ऑपरेटर जो स्टॉक्स को बढ़ाते हैं, कुछ स्टॉक्स को आपको बताया, कुछ स्टॉक्स हैं जिनमें ऑपरेटर ही काम करते हैं, इसमें ऑपरेटर काम नहीं कर रहा, इनका बिजनेस काम कर रहा है, इसलिए नजर बनाए रखनी है।